हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, आज मैं आप लोगों को पंचतंत्र की कहानियाँ सुनाने जा रहा हूँ। बच्चों, ये जो पंचतंत्र की कहानियाँ हैं, ये काफ़ी रोचक होने के साथ साथ इनकी हर कहानियों से हमें कुछ ना कुछ सीख ज़रूर मिलती है। बच्चों, पंचतंत्र की कहानियों के लेखक हैं आचार्य विष्णु शर्मा। तो बच्चों, आइए एक एक करके हम लोग इनकी हर कहानियों को सुनते हैं। बच्चों, आज की कहानी का शीर्षक है मूर्ख कछुआ। देखते हैं बच्चों, कहानी में कछुए को मूर्ख क्यों कहा जा रहा है। पिंकू नाम का एक कछुआ तालाब के किनारे रहता था। उसी तालाब पर चंटू बंटू नाम के दो हंस भोजन की तलाश में हर रोज उस तालाब पर आया करते थे। तालाब पर आते जाते उन हंसों की दोस्ती पिंकू कछुए से हो गई। वे अपना काफ़ी समय एक साथ बिताने लगे। कुछ समय बाद देश में अकाल पड़ गया। बारिश न होने से तालाब सूखने लगा। चंटू और बंटू ने तालाब को छोड़ने का निश्चय किया। जब उन्होंने पिंकू को सारी बात बताई तो वह बहुत परेशान हो गया और बोला, तुम लोग मुझे यहाँ अकेला क्यों छोड़कर जा रहे हो? मुझे भी अपने साथ ले चलो। बंटू हंस ने उससे कहा कि हम तो उड़ सकते हैं, परंतु पिंकू भाई तुम कैसे उड़ोगे? बहुत सोच विचार के बाद एक उपाय सूझा। बहुत सोच विचार के बाद उन्होंने एक उपाय उपाय भी सोच लिया है। बंटू हंस ने पिंकू कछुए को एक डंडी लाने को कहा। अब उस डंडी के दोनों सिरों को चंटू और बंटू ने अपने चोंच से पकड़ लिया। डंडी के बीच वाले भाग को पिंकू अपने मज़बूत दांतों से पकड़कर लटक गया, पर उड़ने से पहले चंटू और बंटू ने उसे सावधान कर दिया कि वह पूरे रास्ते गलती से भी कुछ ना बोले, अपना मुँह ना खोले और वो उड़ गए। पिंकू को लेकर पहाड़ों, गांवों, शहरों के ऊपर होते हुए पानी वाले स्थल की खोज में उड़ते जा रहे थे। जब वे एक शहर के ऊपर जा रहे थे तो उस दृश्य को देखकर बहुत से लोग हैरान हो रहे थे और तालियाँ भी बजा रहे थे और खुशी से चिल्ला भी रहे थे। बच्चों, कछुआ यह सोचने लगा कि वे लोग चिल्ला क्यों रहे हैं, ताली क्यों बजा रहे हैं, और जैसे ही उसने मुँह खोलकर हंसों से यह पूछा, ये मूर्ख इतना क्यों चिल्ला रहे हैं, वैसे ही डंडे से उसका सहारा छूट गया और वो धम से जाकर ज़मीन पर गिर गया। बच्चों, तो हम लोग ये कह सकते हैं कि कछुआ मूर्ख था और हमें यह शिक्षा मिलती है कि बिना मौके मुँह खोलना कभी-कभी बहुत महँगा पड़ जाता है, जैसे कछुए के लिए भी महँगा पड़ गया। तो बच्चों, हम लोग को क्या सीख मिली इस कहानी से?
बिना मौके मुँह खोलना कभी कभी महँगा पड़ जाता है।
बिना मौके मुँह खोलना कभी-कभी महँगा पड़ जाता है।